तो लीजिए आप भी देख लीजिए, आपकी फाइनली डेट शीट आ गई है। अब आपकी जो एग्ज़ाम है फाइनली फरवरी में हो रहे हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर एग्ज़ाम्स कब कब होंगे आपके। Hello friends, welcome to our channel. आज हम बात कर रहे हैं यहाँ पर IGNOU के हॉल टिकट और यहाँ पर एडमिट कार्ड से रिलेटेड हर जानकारी आपको हम देंगे और हमारे इस चैनल के साथ ऐसे ही बने रहिए और वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपका कोई डाउट जो है वो ना रहे। और यहाँ पर कोई डाउट हम आपका अदरवाइज़ है भी तो हम आपका डाउट जो है क्लियर कर देते हैं। और अभी हम आपको बता दें ये जो लिंक है हॉल टिकट के लिए, तो यहाँ पर जो आप हॉल टिकट डाउनलोड करेंगे तो यही एक लिंक है जिस पर आप हॉल टिकट निकाल सकते हैं और कोई लिंक यहाँ पर अभी तक नहीं मिली है। आप यहाँ पर रिसेंटली में आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक यही मिलेगी, click for hall ticket December 2020 term and examination. यहीं पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जब आप विज़िट करेंगे इसी ही लिंक पर आपको क्लिक करना है। अदरवाइज़ आपके पास ये लिंक नहीं भी है तो हम आपको ये आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उससे क्लिक कर कर आप अपना हॉल टिकट जो है वो निकाल सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हॉल टिकट और एडमिट कार्ड और यहाँ पर आपकी एग्ज़ामिनेशन के बारे में। तो हमारी इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि आपके एग्ज़ाम्स किस तरीके से होंगे और क्या क्या प्रोसेस है, आपके फरवरी में एग्ज़ाम हो रहे हैं या नहीं, और एडमिट कार्ड किस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे जो हैं आपके प्रोग्राम कोड जो हैं, आप इसमें according to your program code आप चेक कर सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम कब कब हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑनलाइन सबमिशन की लास्ट डेट जो थी असाइनमेंट प्रोजेक्ट्स की थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी थी और ये thirty first of January two thousand twenty one की लास्ट डेट अब एंड हो गई है। अब यहाँ पर कोई डेट जो है एक्सटेंड नहीं होएगी और कोई पोस्टपोन नहीं हो रहे हैं एग्ज़ाम, आपके एग्ज़ाम्स भी हो रहे हैं और एट फरवरी से जो है आपके एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो रहे हैं और मार्च के एंड ये बीच मिड में ये जो है आपके एग्ज़ाम एंड होएंगे। तो बात करते हैं, आप देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू your programme आप यहाँ चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा प्रोग्राम है। देखिए टेंटेटिव डेट शीट के बारे में बात हो रही थी, अब यहाँ पे फाइनली जो है डेट शीट आ गई है। अभी एग्ज़ाम जो है आपके हो रहे हैं और आप अदरवाइज़ अभी किसी स्टूडेंट ने जो है हॉल टिकट नहीं निकाली है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी निकाल लीजिए, क्योंकि इसका सर्वर जो है बहुत जल्दी डाउन हो जाता है और ड्यू और हो चाहे IGNOU हो, यहाँ पर कई सारे स्टूडेंट होने की वजह से ये काम हो जाता है। तो आप ये देख सकते हैं असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट जो थी थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी थी। अब यहाँ पर आपकी डेट जो है कोई नहीं होएगी, अभी जो है डेट एक्सटेंड नहीं हो सकती क्योंकि ये thirty first of January last थी। अब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको यही थी लास्ट डेट और नहीं तो आपको नेक्स्ट ईयर में ही आपको सबमिट करना पड़ेगा, क्योंकि इस ईयर में आपको कोई वो नहीं मिलेगी, नेक्स्ट ईयर में आप सबमिट कर सकते हैं।
और ये कुछ इस तरीके से आएगा, आप जब सबमिट करेंगे। और अभी तो खैर हो ही नहीं पाएगा, थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी कल की लास्ट डेट थी, अब आज कोई डेट नहीं है और कोई डेट जो है एक्सटेंड नहीं होएगी। तो हम आपको ये बता देते हैं सबसे पहले कि जो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म है उसकी भी लास्ट डेट जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी थी, वो भी थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा फीस लेकर, लेट फ़ी यानी। और ये भी IGNOU ने एक जो है एक बहुत अच्छी फैसिलिटी दी गई है कि कई स्टूडेंट्स होते हैं नहीं हो पाता है, टाइम भूल जाते हैं, तो उनके लिए भी एक अच्छी फैसिलिटी है। बट अदरवाइज़ ऐसा हो भी जाता है कि आप तभी भी नहीं कर पाए, तो यहाँ पर IGNOU ने कोई बाउंड्रीज़ नहीं रखी है स्टूडेंट्स को, वो नेक्स्ट ईयर में जो है वो यहाँ पर आपके जो एग्जामिनेशन फ़ी है वो सबमिट कर लेंगे। It's mean otherwise जन दिसंबर का सेशन है आपका, तो आप जून में यानी मार्च में आप फ़ी सबमिट कर सकते हैं और जून में एग्ज़ाम दे सकते हैं। और यहाँ पर आपको डायरेक्टली लिख रहा लिखा हुआ दिख रहा होगा, last date for submission of online examination for form is closed. देखिए यहाँ पे डायरेक्टली लिखा है लास्ट डेट जो थी सबमिशन की वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म की वो क्लोज्ड हो गई है अब, क्योंकि thirty first of January last थी और आज फेबरी फर्स्ट डेट है, तो यहाँ पर नहीं होएगा आप शो। तो ये आपको समझ आ गया होगा कुछ इस तरीके से ये था। तो चलिए हम बात करते हैं एडमिट कार्ड्स के बारे में। तो यहाँ पे तीन तरीके के जो है एडमिट कार्ड आए हैं और पहला जो है वो यहाँ पे आपको हम शो कर देते हैं किस तरीके से। देखिए ये एक है और यहाँ पर आपको और भी दिखाते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से, एक सेकेंड, हाँ ये आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट जो है एडमिट कार्ड वो आया है फ़ोटो वाला, और सेकंड जो है विदाउट फ़ोटो है, और थर्ड जो है वो ये देखिए, ये आपको दिखा देते हैं। ये जो फर्स्ट है हमारा ये फ़ोटो वाला है, सेकंड है विदाउट फ़ोटो। और आपको जो विदाउट फ़ोटो मिला है उसमें आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर कोई इशू नहीं है विदाउट फ़ोटो का। आप यहाँ पर इजीली हम आपको बता देंगे कि आप क्या करेंगे, अदरवाइज़ आपके I card में जो है फ़ोटो नहीं है, I mean hall ticket में। और यहाँ पर आपको अदर किसी किसी स्टूडेंट्स की यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है फ़ोटो या एड्रेस की, तो देखिए फ़ोटो नहीं है तो आपको दिक्कत नहीं है, आप फ़ोटो पेस्ट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये वहाँ पे लिखा भी हुआ है कि आपको फ़ोटो पेस्ट करनी है, और आपको हम दिखा देते हैं, एक सेकेंड स्क्रॉल कर, ये देखिए आपको ये वाला दिखाते हैं, ये वाला है जो विदाउट फ़ोटो है। ओके स्टूडेंट्स, ये आपको समझ आ रहा होगा गाइस। ये देखिए ये विदाउट फ़ोटो है, तो आप यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, पेस्ट your photo self, यहाँ पर आपको खुद ही फ़ोटो लगानी है। और यहाँ पर ये प्रॉब्लम जो है ये क्यों आई है, देखिए फ़ोटो जो है वो उन्हीं स्टूडेंट्स की आई है जिन्होंने जो मतलब ओल्ड स्टूडेंट है और जो न्यू स्टूडेंट है उनको यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो रही है कि वो न्यू है इसलिए उनकी फ़ोटो नहीं आई है। और फ़ोटो भी यहाँ पर आपको वही लगानी है जो आपके I card में फ़ोटो लगी हुई है। ओके, यहाँ पर एक चीज़ और है, ये आप रीड कर लीजिए। और यहाँ पर डायरेक्टली लिखा भी हुआ है कि जो examination must possess of valid IGNOU ID and should not carry mobile phone inside the examination hall at the time of examination. आपको यहाँ पर दिख रखा लिख आपको यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए आ, कि जो है आपको मोबाइल फ़ोन कैरी नहीं करना है इनसाइड, अदरवाइज़ आप हॉल में जब एग्ज़ाम देते तब आपको फ़ोन नहीं लेके जाना है। ये इंस्ट्रक्शन हमने आपको लास्ट वीडियो में भी रीड आउट करा दी थी। और यहाँ पर और चीज़ हम जो है आप, आपको बता देते हैं कि जो एक आई कार्ड है वो है फ़ोटो वाला, सेकंड आई कार्ड है विदाउट फ़ोटो वाला, और थर्ड आई कार्ड जो है वो प्रमोशन के लिए आया है। और वहाँ पर आपको एक लिंक भी मिलेगी, वो हम आपको दिखा देते हैं, तो इसीलिए आपको समझ आ जाएगा। एक चीज़ और जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिली हो, कई स्टूडेंट्स के जो I card आए हैं तो उनके यहाँ पर ना फ़ोटो है और ना उनकी जो डिटेल्स है वो भी नहीं है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ इतना ही लिखा होगा कि you are promoted और प्रमोटेड लिंक is here, यहाँ पर ये लिखा होगा और आपको उस पर क्लिक करना है, वहाँ पर आपको डिटेल्स डालनी है, वहाँ आप चेक कर सकते हैं कि आप प्रमोटेड हैं, क्योंकि जो प्रमोटेड है उनके पास ये जो है फ़ोटो और डिटेल्स नहीं आई है। और आपको हम बता दें कई स्टूडेंट्स का हमारे पास ये जो डाउट था ये था कि वो एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में लेकर क्या क्या जाए। तो देखिए हम आपको बता देते हैं एग्ज़ामिन जो भी है जो जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं स्टूडेंट्स और उनको प्रूफ क्या लेकर जाना है, और मतलब IGNOU से रिलेटेड जो हो, तो देखिए I card सबसे मेन है आपका IGNOU का, अदरवाइज़ वो भी आपके पास नहीं है अवेलेबल, तो आपको हॉल टिकट लेनी है जो कि प्रिंटेबल का जो मतलब प्रिंट उसका कलरफुल हो और यहाँ पर ब्लैक एंड वाइट नहीं होना चाहिए, वो कलरफुल हो, कलरफुल ज़्यादा अच्छा रहेगा। और यहाँ पर आपको जो है प्रूफ में अदरवाइज़ हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप आधार कार्ड जो है यानी स्मार्ट कार्ड जो है वो बहुत अच्छी चीज़ है। वहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ भी मेंशन होती है, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ ही सबसे बड़ा यहाँ पे जो है बोला गया है, डेट ऑफ बर्थ मैच होनी चाहिए, तो आप वो ले जाइए आधार कार्ड और अपना हॉल टिकट लेके जा सकते हैं। तो होप आपको ये सब समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके साथ मिलते हैं और अभी भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपका सारे कमेंट्स रिस्पॉन्स देते हैं, हर कमेंट को रिप्लाई करते हैं। और अभी हम आपको आ, बता देते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम आपको आ, क्या दिखाएंगे। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वीडियो में हम आपके साथ जो है सीपीसीबी का सिलेबस शेयर करेंगे। आ, आज की डेट में हुआ तो वो भी आपको मिल जाएगा सीपीसीबी का सिलेबस। और यहाँ पर कामधेनु वाला आपको कल मिल, तो नेक्स्ट वीडियो में कामधेनु के ऊपर हम बात करेंगे और वो हम आपको बताएंगे कि किस तरीके का सिलेबस है। हिंदी मीडियम के जो व्यूवर्स ने हमारे को कमेंट किया था तो हम ज़रूर वो वीडियो भी कल शेयर कर देंगे। आज हम आपको यही वीडियो दिखा रहे हैं और एक और वीडियो जो है सीपीसीबी से रिलेटेड आएगी सिलेबस और यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर।
तो अभी तक के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके साथ मिलते हैं। Thanks for watching, like share, जो कि और स्टूडेंट को ये वीडियो ज़रूर पहुँचे, उनको भी ये पता चले कि यहाँ पर कोई डाउट नहीं है हॉल टिकट में। तो अभी तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching, bye bye.